Hi guys, my name is Adnan Khan and welcome back to my YouTube channel. So guys, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं पित्त दोष के बारे में। इसके बारे में जितनी भी इंफॉर्मेशन हमारे लिए ज़रूरत है उसके बारे में हम आज डिस्कस करने वाले हैं। तो आज का हमारा चैप्टर है यहाँ पर पित्त दोष निरूपण। इसके अंदर हमें क्या क्या पढ़ना है, ये टॉपिक ये रहा है, इसकी निरुक्ति पढ़नी है, इसके पर्याय, इसके गुण, पित्त की जनरल लोकेशन, पित्त के जनरल फंक्शन, पित्त के कितने प्रकार होते हैं, जैसे हमने पढ़ा था वात के पांच प्रकार होते हैं, प्राण, उदान, समान, व्यान, अपान, और उन प्रकार की एक स्पेसिफिक लोकेशन होती है और उनका एक स्पेसिफिक फंक्शन होता है। ये सारी बातें हम आज की इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं हम आज की इस वीडियो को। तो सबसे पहले हमें क्या पढ़ना होता है, देखो जो क्वेश्चन है, जो क्वेश्चन आता है अगर पित्त दोष निरूपण लिखने के लिए, तो तुम्हें इसके अकॉर्डिंग ही अपने आंसर को लिखना है, ठीक है। जहां जहां श्लोक की जरूरत पड़ेगी तुम्हें वहां वहां श्लोक भी इसके अंदर लिखने हैं। तो तुम्हें सबसे पहले क्या लिखना है, सबसे पहले तुम्हें लिखना है पित्त शब्द की निरुक्ति, ठीक है। तो ये जो पित्त शब्द बना है ये किससे बना है, तप संतापे। तप, यहाँ पर तप है, तप का अर्थ होता है ताप। तुमने गांव वगैरह में सुना होगा, जो बड़े बुजुर्ग होते हैं ये बोलते हैं कि ये हाथ ताप रहा है। तापने का मतलब होता है हाथ सेक रहा है, मतलब हीट ले रहा है, ठीक है। और संताप है, इसका मतलब होता है उत्पन्न करना, मतलब जो ऊष्मा को, ऊष्मा मतलब हीट, जो हीट को उत्पन्न करता है उसको हम पित्त बोलते हैं, ठीक है। अगर हम बात करते हैं पित्त का जो मेन फंक्शन है, जिससे कोई जनरली पूछता है, तो तुम बताओगे कि पित्त का जो मेन फंक्शन है वो डाइजेशन का है। हाँ, ये बात बिल्कुल सही है, जो पित्त का मेन फंक्शन है डाइजेशन है, लेकिन इससे भी ज्यादा अगर कोई मतलब स्ट्रिक्ट टीचर आकर तुमसे वाइवा में पूछता है कि मैं नहीं मानता है पित्त का स्पेसिफिक फंक्शन जो तुम बता रहे हो वो डाइजेशन है, तो तुम्हारा आंसर होगा ट्रांसफॉर्मेशन। क्या आंसर होना चाहिए तुम्हारा, ट्रांसफॉर्मेशन। हमारी बॉडी में जितने भी ट्रांसफॉर्मेशन होती है, एक चीज से दूसरी चीज बनती है, उस सब में पित्त का हाथ होता है, ठीक है। पित्त के द्वारा ही ट्रांसफॉर्मेशन होता है, ठीक है। अब हम आगे चलते हैं, पित्त का पंचभौतिक स्वरूप। मैंने तुम्हें सारी क्लासिफिकेशन पढ़ाए थे, सबके रिलेशन पढ़ाए थे, दोष का क्या रिलेशन है पंच महाभूत से, गुण का क्या है, धातु का क्या है, मल का क्या है, सब पता रखा है मैंने। तो पित्त के अंदर कौन से महाभूत प्रधान रहता है, अग्नि रहता है। अग्नि महाभूत की प्रधानता होती है पित्त के अंदर, ठीक है। अगर तुमने प्रीवियस लेक्चर देखे होंगे तो तुम्हें इजीली समझ आ रहा होगा। आगे आते हैं इसके अंदर पित्त के गुण। पित्त के कौन कौन से गुण बताए गए हैं, तो इसके अंदर एक श्लोक है, ये श्लोक तुम्हें लर्न करना है। जैसे मैंने तुम्हें वात के गुण का श्लोक याद करने के लिए दिया था, इसी तरीके से तुम्हें ये पित्त के गुण का श्लोक भी याद करना है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर क्या है, पित्तम स्नेह तीक्ष्णो उष्णम लघु विस्तरम सर्वम द्रवम। इसका मतलब क्या है, ये अष्टांग हृदय सूत्र स्थान का फर्स्ट चैप्टर का इलेवेंथ श्लोक है। ये श्लोक क्या बोलता है, ये पित्त होता है स्नेह। स्नेह का मतलब होता है ऑयली चीज, मतलब इसका अगर हम नेचर देखेंगे तो कैसा होता है, ऑयली। यहाँ पर हम इसके नेचर को एक्सप्लेन कर रहे हैं। जैसे अगर कोई सोप हुआ, अगर मैं किसी सोप को एक्सप्लेन करूंगा कि सोप का नेचर कैसा होगा तो मैं क्या बोलूंगा, स्लिपरी होता है, बेसिक नेचर का होता है। इसी तरीके से जो पित्त का नेचर है एक, वो कौन सा है, स्नेह, मतलब ऑयली। अगला आ रहा है इसके अंदर तीक्ष्ण। तीक्ष्ण का मतलब होता है पेनिट्रेटिंग। जो इसका एक गुण है पित्त का, ये क्या है, पेनिट्रेटिंग है। अगला आता है उष्ण। उष्ण का मतलब होता है हीट, ठीक है, ये गर्म होता है। अगला आता है इसके अंदर लघु। लघु का मतलब होता है लाइट वेट, ठीक है। अब आगे चलते हैं, आगे लिखा है यहाँ पर विस्त्रम। विस्त्रम का मतलब होता है दुर्गंध युक्त, मतलब इसके अंदर से कोई किसी भी टाइप की स्मेल नहीं आती। अगला लिखा है यहाँ पर सर। सर का मतलब है पूरे शरीर में फैलने वाला होता है, और द्रव्य मतलब ये एक द्रव्य है, ठीक है। तो ये सारे हो जाते हैं इसके गुण। ये गुण तुम्हें इसके एज इट इज लर्न करने हैं। अब हम आगे बात करते हैं इसके अंदर प्राकृत पित्त के कर्म। प्राकृत पित्त के कर्म कौन कौन से हो सकते हैं, तो इसके लिए तुम्हें ये श्लोक याद करना है। हम क्या पढ़ रहे हैं यहाँ पर, प्राकृत पित्त के कर्म का मतलब क्या है, जनरल फंक्शन ऑफ पित्त दोषः। तो उसका जनरल फंक्शन कौन सा है, पित्तम पक्त्य उष्म दर्शने श्रितु रुचि प्रभा मेधादि शौर्य तनु मार्दव्यः। ये अष्टांग हृदय सूत्र स्थान इलेवेंथ चैप्टर का सेकंड श्लोक है। इस श्लोक के अकॉर्डिंग जो हमारा पित्त है ये क्या करता है, इसका मेन फंक्शन क्या है, पाचन, मतलब डाइजेशन करता है, ऊष्मा की उत्पत्ति करता है, हमारी बॉडी के अंदर हीट बनाता है। नेक्स्ट प्यास, तृष्णा मतलब होता है हमें प्यास लगाता है, मृदुता मतलब कोमलता लाता है, खाने में रुचि उत्पन्न करता है, हमारी मेमोरी में काम करता है, हमें बुद्धि देता है, हमें शौर्य देता है, और ये हल्का होता है। हमारी बॉडी के अंदर जब ट्रांसफॉर्म कर देगा, खाने को पचा देगा, तो क्या होगा, हमारी बॉडी खुद हल्की हो जाएगी। तो ये क्या है, कुछ कार्य हैं प्राकृत पित्त के, ठीक है। अब हम आगे चलते हैं। नेक्स्ट आता है इसके अंदर पित्त के स्थान। हमारी बॉडी के अंदर पित्त कहाँ कहाँ प्रेजेंट होता है, अगर हम जनरल बात करते हैं जनरल लोकेशन ऑफ पित्त दोष की, तो इसके लिए हमें ये श्लोक याद करना है। ये श्लोक क्या बोलता है, नाभिर आमाशय स्वेदो लसिका रुधिरम रसाः दृक स्पर्शनम च पित्तस्य नाभिरत्र विशेषतः। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब तुम्हें जानना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसका जो स्थान बताया है वो बताया है एक तो नाभि, अगला आमाशय। नाभि का मतलब हमारा हो गया अम्बिलिकस, आमाशय मतलब हमारा स्टमक। अगला स्वेदो मतलब हमारी जो स्वेद का मतलब क्या होता है, पसीना। अगला लसिका, लसिका का मतलब होता है लिम्फेटिक सिस्टम। अगला दे रखा है यहाँ पर रुधिरम रसाहा, रसा मतलब क्या होता है यहाँ पर, जो हमारी रस धातु है। अगला दृक स्पर्शनम च पित्तस्य नाभिरत्र विशेषतः। इसका मतलब क्या है, इस इन सारे स्थानों में से जितने भी ये स्थान दिए हैं ऊपर, इन सारे स्थानों में से जो नाभि है, नाभि को विशेष स्थान बताया है।
जो पित्त का विशेष स्थान तुमसे कोई पूछेगा तो तुम बताओगे नाभि। बाकी अगर तुमसे जनरल स्थान पूछेगा तो तुम्हें इसके लिए पूरा श्लोक ये पढ़कर बताना पड़ेगा। अगर कोई तुमसे पूछता है कि तुम्हें पित्त के स्थान बताने हैं तो तुम ऐसे नहीं बताओगे कभी तुमने स्वेद बोल दिया कभी लसिका बोल दिया, तुम्हें पूरा श्लोक रीड करके बताना है। नाभिरमाशय स्वेदो लसिका रुधिरम रसः द्रग स्पर्शनम चा पितस्य नाभिरत्र विशेषतः। इस तरीके से तुम्हें जल्दी से पूरा श्लोक रीड करना है और बता देना है, ठीक है। अब हम आगे आते हैं, आगे आता है इसके अंदर नेक्स्ट पित्त के भेद। पित्त के कितने भेद होते हैं? तो देखो जैसे मैंने वात के भेद पढ़े थे पांच, इसी तरीके से पित्त के भी पांच प्रकार होते हैं। कौन कौन से? पाचक, रंजक, साधक, आलोचक और भ्राजक। अब हमें क्या करना है, इनका एक स्पेसिफिक लोकेशन और इसके एक स्पेसिफिक फंक्शन है, उनके ऊपर ध्यान देना है। जैसे सबसे पहले आता है मेरे पास पाचक पित्त, तुम्हें ये ऐसी सीरीज में याद करना है। तो जो पाचक पित्त है इसके स्थान एवं कर्म हम देख लेते हैं। जो इसका स्थान है पाचक पित्त का वो कहाँ पर है? अमाशय और पक्वाशय के बीच में। अमाशय और पक्वाशय के बीच में, जैसे कि अगर हम बात करते हैं अपनी अमाशय की, तो अमाशय का मतलब हो जाता है स्टमक, दिस वन स्टमक। और फिर क्या स्टार्ट होती है यहाँ पर? ड्यूडिनम। ड्यूडिनम के बाद फिर पूरी मतलब जेजुनम, इलियम, इस तरीके से, और फिर लार्ज इंटेस्टाइन बनती है ना। तो ये क्या हुआ हमारा, ये हो गया हमारा आमाशय और ये है हमारा पक्वाशय। तो इसके बीच की जगह कौन सी आ रही है? ड्यूडिनम की जगह आ रही है। तो अगर कोई तुमसे मॉडर्न में कोरिलेट करके पूछता है कि पाचक पित्त का स्थान क्या है, तो तुम ड्यूडिनम भी बोल सकते हो, लेकिन करेक्ट वर्ड क्या रहेगा इसके लिए? करेक्ट वर्ड यही रहेगा, आमाशय और पक्वाशय के मध्य में, ठीक है। नेक्स्ट, इसका जो कर्म है, इसका कार्य क्या है? तो इसका मेन कार्य है पाचन करना, हमारे जो फूड है उसको डाइजेस्ट करना। अगला, सार एंड किट का विभाजन करना, मतलब जो हमने खाना खाया उसके अंदर से जो हमारा न्यूट्रिशन है उसको अलग करना और जो हमारा एक्सक्रीटरी वेस्ट है उसको अलग करना। तो ये सार और किट को विभाजन करने का काम करती है। अगला, जो शेष पित्त है इसको बल प्रदान करना, जो हमारा पित्त दोष है, पित्त दोष को भी एक शेष बल प्रदान करना, ठीक है। ये किसका काम है? पाचक पित्त का काम है। अब हम आगे चलते हैं इसके अंदर नेक्स्ट नेक्स्ट आता है इसके अंदर रंजक पित्त। रंजक पित्त का स्थान एवं कर्म। इसका जो स्थान बताया गया है वो स्टमक है और इसका जो कर्म है ये इंपॉर्टेंट है, इसका नाम है रस का रंजन करना। ये इंपॉर्टेंट है, ये समझो रस का रंजन क्या होता है। मैंने तुम्हें पढ़ाया था सात प्रकार की धातु होती है। जो पहली होती है वो कौन सी धातु है हमारी? रस धातु। और जो दूसरी धातु है हमारी वो है रक्त धातु। अगर हम मॉडर्न के अकॉर्डिंग बात करें तो मॉडर्न ये बोलता है जो ब्लड बनता है वो बोन्स के अंदर बनता है एरिथ्रोपोइसिस से, ठीक है ना। लेकिन आयुर्वेद क्या बोलता है? आयुर्वेद बोलता है जो रक्त बनता है ये आमाशय में बनता है। और कैसे बनता है? आमाशय के अंदर जो रस धातु बनी, तो रस धातु के ऊपर जो रंजक पित्त है ये क्या करेगा? रस धातु का रंजन करेगा। रंजन का मतलब क्या होता है? रंगना। ये रस धातु को रंगेगा और ये रस धातु रंग कर किसमें कन्वर्ट हो जाएगी? हमारा रक्त में कन्वर्ट हो जाएगी, मतलब ब्लड के अंदर कन्वर्ट हो जाएगी। तो जो रंजक पित्त है, रंजक पित्त से ही क्या बनती है? रस धातु से रक्त धातु का निर्माण होता है, ठीक है। अब आगे चलते हैं हम, नेक्स्ट आता है साधक पित्त। साधक पित्त का स्थान एवं कर्म।
साधक पित्त का जो मेन स्थान बताया है वो हृदय बताया है, और हृदय के साथ साथ जो उसका कर्म बताया है वो है बुद्धि। मतलब हमें हमारा इसका स्थान कहाँ होगा, हृदय में होगा, और हमें ये बुद्धि देती है। हमने जनरल फंक्शन में ही पढ़ा था पित्त के कि एक बुद्धि क्या है, कार्य है किसका, पित्त का, और अगर स्पेसिफिक पूछे तो साधक पित्त का कार्य है। नेक्स्ट आता है इसके अंदर आलोचक पित्त। आलोचक पित्त का क्या स्थान हो सकता है, दृष्टि। दृष्टि इसका स्थान है, नेत्र, और इसका कर्म क्या है, रूप ग्रहण में सहायक। क्योंकि जो आलोचक पित्त होता है हमारे नेत्र में होता है। तुमने अष्टांग के अंदर पढ़ा होगा कि जो अग्नि है, वो सॉरी, जो नेत्र है, नेत्र को जो है पित्त का स्थान बताया है, इसलिए नेत्र को कफ से भय होता है, ठीक है ना। ये एक लाइन तुम्हें अष्टांग हृदय में पढ़ने के लिए मिलेगी। तो कौन सा पित्त होता है, उसमें भी आलोचक पित्त होता है, ठीक है, और ये रूप ग्रहण करने में सहायक होता है, मतलब हमें देखने में हमें सहायक होता है। नेक्स्ट आता है इसके अंदर भ्राजक पित्त। भ्राजक पित्त के स्थान एवं कर्म। इसका जो स्थान है भ्राजक पित्त का वो है त्वचा, हमारी स्किन, और कर्म क्या है, त्वचा को कांति युक्त करना। कांति का मतलब होता है चमकना, ठीक है, तो मतलब ये हमारी त्वचा को चमकाने का काम करता है भ्राजक पित्त। तो ये कुछ हमारे पास इसके टाइप्स हो जाते हैं और इसके स्थान और कर्म कौन कौन से टाइप है, पाचक, रंजक, साधक, आलोचक, भ्राजक। ये तुम्हें इसी सीक्वेंस में याद करने हैं, इसके कुछ कर्म याद करने हैं, इसके स्थान याद करने हैं। मैंने तुम्हें सिर्फ और सिर्फ एक कंसेप्ट क्लियर करा है मैंने तुम्हारा यहाँ पर, बाकी जो तुम इलोबरेट कर सकते हो अपनी बुक के अकॉर्डिंग और अपने पेपर के अकॉर्डिंग तुम इसको इलोबरेट कर सकते हो। लेकिन अगर तुमसे ये पंद्रह नंबर में क्वेश्चन लिखने के लिए आता है तो तुम्हें इसे थोड़ा सा और इलोबरेट करना पड़ेगा। लेकिन अगर पांच नंबर में लिखने के लिए आता है तो पांच नंबर के लिए ये सफिशियंट है, तुम इतना भी लिख सकते हो। लेकिन अगर तुमसे और ज्यादा मार्क्स में लिखने के लिए आता है तो तुम इसको और ज्यादा इलोबरेट कर सकते हो अपनी बुक से रीड करके। अब तुम्हें इजीली सब कुछ समझ आ जाएगा अपनी बुक से, ठीक है। आज की वीडियो में सिर्फ हम इतना ही रहने देते हैं, इस आगे की बात इसकी नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे। अगर तुम्हें ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करना। अगर तुम मेरे वर्क से खुश हो तो प्लीज कमेंट मुझे जरूर करना। अपना कोई भी सजेशन मुझे देना है तब भी तुम मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। मेरे चैनल पर अभी विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो, जिससे मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। Okay, thank you so much.